मुंबाई के बाद शारुक खान के घर का नजारा बदल गया है जी हाँ अगर आप शारुक का घर देखने जाएंगे तो वहाँ आपको हीरों जैसी चमक दिखाई देगी ये वीडियो देखिए जरा कैसे डायमेंट की चमक के बीच मननत का नाम लिखा दिखाई दे रहा है जी हाँ जो वीडियो आप देख रहे हैं ये शारुक के बंगले मननत का है जहाँ नेम प्लेट बदलते ही चारों तरफ हंगामा मच गया है शारुक हर तरफ ट्रेंड करने लगे हैं शारुक के बंगले मननत की ये नई तस्वीरे इंटरनेट पर धमाल मचाने लगी है अब अगर आपने शारुक का घर नहीं देखा है तो आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या बदला है तो देखिए पहले शारुक के बंगले पर ये इस काली टाइल पर लिखा रहता था मननत लेंट्स एंड लेकिन अभी शानधार फिनिशिंग वाली डायमंड शाइनिंग के साथ नए स्टाइल में बदल दी गई है देखिए शारुक के बंगले के विशाल दर्वाजे पर डायमंड फिनिशिंग में एक तरफ लिखा गया है मननत और दूसरी तरफ लिखा गया है लैंड्स एंड वैसे इसको लैंड्स एंड क्यों कहते हैं अगर आप ये नहीं जानते तो चलिए आपको बता देते हैं देखिए मुंबई के बंद्रा में शारुक का बंगला जिस जगह पर है दरबासल वहां जमीन खत्म होती है और वहीं से समंधर शुरू होता है जमीन खत्म होने की वज़े से इसके इलाके को बांदरा का लैंड्स एंड कहा जाता है शारुक का ये दर्वाजा और इस दर्वाजे के आगे लिखा लैंड्स एंड ही वो जगह है जहां शारुक के घर आने वाले फैंस अकसर अपनी फोटों खिचवाते हैं अपने फैंस को विश करने के लिए भी शारुक येही से इसी दर्वाजे के पास खड़े होते हैं लेकिन अब ये दर्वाजा और दर्वाजे के पास लगी नेम प्लेट बदल गई है वैसे शारुक के दर्वाजे के नेम प्लेट का बदलना भी इस वक्त खूब ट्रेंट कर रहा है देखिए ट्वेटर पर कैसे फैंस इस दर्वाजे के साथ अपनी तस्वीरे डाल कर चीर कर रहे हैं टीम शारुक खान फैंकलब लिखती है लगभद दो महीने बाद मन्यत का ये नया गेट डिजाइन दुनिया के सामने पेश हुआ ये सूपर ओसम है आपको कैसा लगा शारुक के नए दर्वाजे पर लगतार नए-नए कॉमेंट आ रहे हैं और लोग इस डिजाइन को काफी अप्रिशेट भी कर रहे हैं खैर आप हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको बादशाह के महल के दर्वाजे का ये डिजाइन कैसा लगा आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएं